Hello friends, welcome to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्लास 8 का chapter 2 linear equationinonevariable, जिसकी exercise 2.4 का क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 है हमारे पास, half of a herd of deer are grazing in the field and 3/4 of the remaining are playing nearby. The rest 9 are drinking water from the pond. Find the number of deer in the herd. ठीक है, तो आपको क्वेश्चन कह रहा है कि भाई नंबर ऑफ डियर आपको निकालने हैं। Half of herd of deer are grazing in the field, है ना। कुछ अब मैं आपको थोड़ा सा आपको ऐसे ही समझा देता हूँ रफली, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक ये मान के चलिए कि ये झुंड है, किसका, डियर का, ठीक है। यहाँ पर डियर ही डियर है, ये मान के चलिए, ये, ये इस टाइप से है, ठीक है। अब ये क्या कर रहे हैं कि कुछ डियर तो यहाँ गए, कुछ डियर यहाँ गए और कुछ डियर यहाँ गए, ठीक है। ये जो है ये है फॉर ग्रेजिंग, ग्रेस करने के लिए गए कुछ डियर इनमें से, है ना। टोटल नंबर, ये टोटल नंबर ऑफ डियर है, कितने हैं, टोटल नंबर ऑफ डियर, ठीक है। अब इनमें से कुछ घास चरने के लिए चल गए, कुछ हमारे खेलने के लिए चल गए फॉर प्लेइंग, क्लियर है, और कुछ हमारे चल गए ड्रिंकिंग के लिए, फॉर ड्रिंकिंग, क्लियर है बात। सबका इंटरेस्ट अलग-अलग है, किसी का पानी पीने के लिए, पानी पीने में, किसी का खेलने में, किसी का घास चरने में, तो तीनों अलग-अलग जगह चल गए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपको क्या निकालना है, टोटल नंबर ऑफ डियर निकालने हैं यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर बोल रखा है आपको कि half of a herd of deer are grazing in the field, कि टोटल नंबर ऑफ डियर जो थे उसका हाफ तो कहाँ चल गए थे, घास चरने के लिए चल गए थे। तो देखो टोटल नंबर ऑफ डियर को अगर मैं क्यों ना एक्स मान लूँ, अगर मैं एक्स मान लेता हूं तो फॉर ग्रेजिंग के लिए कितने डियर थे, x into one upon two थे या नहीं थे बताओ, जैसा क्वेश्चन कह रहा वैसा बोल रहा हूं मैं, एक्स अपॉन टू हो जाएगा, ठीक है, किसके लिए, grazing in the field. And 3/4 of the remaining are playing nearby, तो 3/4 ऑफ द रिमेनिंग, अब यहां पर ध्यान रखना बच्चे क्या करते हैं, 3/4 ऑफ द रिमेनिंग तो 3/4 ऑफ एक्स कर देंगे, ठीक है, जो कि गलत है। क्यों गलत है, क्योंकि इसने कहा क्वेश्चन ने कि 3/4 of the remaining are playing nearby, of the remaining को ध्यान रखना, ऑफ द रिमेनिंग मतलब समझे कि टोटल नंबर ऑफ डियर कितने थे, एक्स थे, ठीक है, उसमें से एक्स अपॉन टू तो कहाँ चल गए, ग्रेस करने चल गए। देखो टोटल एक्स थे, एक्स में से एक्स अपॉन टू जो थे वो कहाँ चल गए, ग्रेस करने चल गए। अगर ग्रेस करने चल गए, ठीक है, एक्स में से एक्स अपॉन टू ग्रेस करने के लिए चल गए, तो बचे कितने, एक्स अपॉन टू ही तो बचेंगे। एक्स में से माइनस कर दो एक्स अपॉन टू, तो क्या आएगा, two x minus x upon two, then x upon two ही तो आएगा, ठीक है। तो फॉर प्लेइंग, अब देखो बचे कितने, total number of deer x थे, एक्स में से एक्स अपॉन टू ग्रेस करने के लिए चल गए, तो बचे कितने, एक्स अपॉन टू, तो रिमेनिंग कितने थे, एक्स अपॉन टू। अब यहां पर देखो 3/4 ऑफ द रिमेनिंग, तो 3/4 of the remaining, remaining कितने थे? एक्स अपॉन टू, यहाँ पर एक्स अपॉन टू लिखेंगे, ठीक है, एक्स मत लिखना, ध्यान रखना। तो फिर इसको सॉल्व कर लेंगे, ऐसे ही कर लेते हैं, भले आप इसको थ्री एक्स अपॉन एट आएगा, क्लियर है। ऐसे ही फॉर ड्रिंकिंग के लिए लिखा हुआ है the rest nine are drinking water, तो जो बचे हुए हैं वो नाइन है, इसने कह दिया जो बचे हुए हैं वो नाइन ही है भैया, तो नाइन क्या है? Drinking water. क्लियर है बात, समझ गए कि पानी पी रहे कितने जने? नाइन जने, तो नाइन लिख दिया हमने ड्रिंकिंग वाटर के लिए। अब ये जो नाइन है ना, यही आंसर निकालेगा आपका। वो कैसे निकालेगा वो मैं अभी आपको बताऊंगा, ठीक है। इसको नाइन को इक्वल रखेंगे अपन किसी ना किसी के, किसके इक्वल रखेंगे आप खुद ही सोचो कि यार ड्रिंकिंग वाटर नौ जने हैं, तो ये नौ जने, अगर नौ जने हैं, ये नाइन तो कोई वैल्यू है, अगर नाइन वैल्यू है तो ये इक्वेशन के फॉर्म में क्या लिखा हुआ है? नाइन जो है ये इक्वेशन के फॉर्म में भी तो कुछ ना कुछ लिखा हुआ होगा, लेकिन वो लिखा हुआ क्या है ये आपको बताना है, जिसके नाइन के इक्वल में रख देंगे उस इक्वेशन को। अब देखो कैसे, देखो सुनो, टोटल एक्स थे, ठीक है, मैंने कहा ठीक है भैया एक्स थे, एक्स में से एक्स अपॉन टू तो क्या गए, ग्रेस करने गए, और थ्री एक्स अपॉन एट कहाँ गए, तो बचेंगे कितने, तो देखो एक्स अपॉन टू तो ग्रेजिंग के लिए गए थे, थ्री एक्स अपॉन एट कहाँ गए थे, खेलने के लिए गए थे, और नाइन कहाँ गए थे, नाइन कहाँ गए थे, Drinking वाटर, ठीक है, नाइन कहाँ गए थे, हमारे पानी पीने के लिए गए थे। ये तो हमारे को समझ में आ रहा है, ठीक है, क्लियर है बात, यस और नो जल्दी से बताओ। तो यहां पर अपने को क्या करना होगा कि देखिए to, total number of deer x थे, जिसमें से एक्स अपॉन टू तो घास चर रहे हैं, थ्री एक्स अपॉन एट खेल रहे हैं, और बचे हुए क्या है, नाइन है। नाइन को अपन इक्वेशन के फॉर्म में क्या लिख सकते हैं, तो आप खुद देखो ना, टोटल नंबर ऑफ डियर्स तो एक्स थे, एक्स में से माइनस करोगे एक्स अपॉन टू जो घास चर रहे हैं, और थ्री एक्स अपॉन एट, इसको अगर एक्स में से टोटल नंबर ऑफ डियर में से इन दोनों को अगर अपन माइनस कर देवें तो जो बचेंगे वो क्या होंगे, वो यही तो होंगे ड्रिंकिंग के लिए, होंगे या नहीं होंगे? समझ रहे हो मेरी बात को, कोई परेशानी है? Total number of deer x है, एक्स में से जो घास चरने वाले हैं और खेलने वाले हैं, इन दोनों को मैं ऐड करके अगर टोटल नंबर ऑफ डियर में से माइनस कर दूं तो जो माइनस करके जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, ड्रिंकिंग वाली तो आएगी, जो पी रहे हैं, जो पानी पी रहे हैं वही तो आएंगे इक्वेशन के फॉर्म में, और जो आएंगे उसको इक्वल के इक्वल में नाइन, नाइन के इक्वल रख देंगे, तो बस क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्लियर है बात, समझ गए? चलिए तो सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं अपन, वीडियो बहुत लंबी हो रही है तो अपन सोल्यूशन स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। मैं रफ आपको इसलिए समझाता हूं क्योंकि रफ करने का मेरा एक ही मोटिव है कि आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है। मैं डायरेक्टली भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता हूं, डायरेक्टली मैं लैंग्वेज लिख के आपको कर दूंगा, लेकिन वो आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं आपको थोड़ा सा पहले रफ समझाता हूँ। मेरा हर एक क्वेश्चन करने का यही तरीका होता है कि पहले मैं आपको पहले रफली समझा दूँ, रफली आपके दिमाग में बैठ जाए, उसके बाद में अपन फेयर आउट करते हैं। क्लियर है बात? तो देखिए सबसे पहले हम लैंग्वेज के फॉर्म में लिखेंगे लेट क्या लेट किया था अपन ने? टोटल नंबर ऑफ डियर्स, तो let total number of deer be x, ठीक है, क्लियर है बात, कोई दिक्कत नहीं है ना। अब क्या बोल रहा है ये, जैसे जैसे बोल रहा है half of a herd of deer are grazing in the field, then, then number of deer are grazing in the field is equals to कितना हो जाएगा बताओ, तो हाफ ऑफ है तो हाफ ऑफ एक्स कर दो, एक्स अपॉन टू, ठीक है। फिर number of deer are playing nearby is equals to कितना, three fourth of the remaining. Remaining कितना निकला था अपना, अपन ने निकाला था ना एक्स अपॉन टू ही तो निकला था, तो एक्स अपॉन टू का थ्री फोर्थ पहले निकाल दिया था अपन ने, तो ये हो जाएगा अपना three x upon eight. Clear है। फिर हम लिखेंगे number of deer are drinking water is equal to कितना है, नाइन है। बट ये नाइन को हम किस फॉर्म में लिख सकते हैं बताओ, number of drinking water is equal to nine, लेकिन ये जो नाइन है इसको हम किस फॉर्मेट में लिख सकते हैं, हम इसको इक्वेशन के फॉर्म में लिख सकते हैं। कैसे, तो number of deer are drinking water को हम ऐसा लिख सकते हैं ना, एक्स में से माइनस कर देंगे ये और ये, x upon two plus three x upon eight is equal to किसके, नाइन के इक्वल। बस इसको नाइन को मैंने इस फॉर्मेट में लिखा है इक्वेशन के फॉर्म में, तो x माइनस इसको सॉल्व कर लेते पहले, तो यहाँ पर एलसीएम आएगा एट, टू फोर जा eight, four x plus three x is equal to nine. Clear है, यहाँ पर स्पेस है ना तो यहाँ लिख लेते हैं। अब देखो ये सॉल्व होके हमारा आ जाएगा x minus four x plus three x कितना होता है, सेवन एक्स होता है, तो seven x upon eight is equal to nine. ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम इसे सॉल्व करना चाहें तो ये हो जाएगा हमारा eight x minus seven x upon eight is equal to nine, then x upon eight is equal to nine. ठीक है, अब क्या करेंगे अपन, आपको पता है एट को हम ट्रांसपोज कर सकते हैं तो एक्स की वैल्यू लाने के लिए, तो एट को हम ट्रांसपोज करेंगे, डिवाइड में है तो मल्टीप्लिकेशन में जाएगा, तो nine into eight, x is equal to seventy two. X की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, एक्स की वैल्यू आ गई हमारी सेवेंटी टू। हमें निकालना क्या है क्वेश्चन में, नंबर ऑफ डियर, यहाँ लिखा हुआ है देखो, तो हैंस आ गया हमारा answer, hence the number of deer in the total number of लिख लेना, in the herd is एक्स, एक्स था ना, और एक्स क्या है हमारा 72। ये लीजिए आंसर आ गया 72। क्लियर है? इस टाइप से आप इस क्वेश्चन को करिएगा, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है, बस समझना है आपको, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.